नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल astro bani में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करते हैं कि आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज हम बात करना चाहते हैं कि अपने पर्स में ये एक चीज आपने रखनी है। आप देखेंगे कि जब आप ये चीज अपने पर्स में रख लेंगे, धनवान बनना शुरू हो जाएंगे, यानी कि धन आपके पास आना शुरू हो जाएगा। हमारा वॉलेट, हमारा पर्स, ये एक ऐसी चीज है जिसमें आप हम धन रखते हैं। आज के समय में लोग डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड्स भी अपने पर्स में रखते हैं, जो कि एक धन का ही मात्र है। हम उसके जरिए ही धन खर्च कर रहे हैं या धन हमारे पास आ रहा है, तो उसको भी धन के रूप में ही देखा जाता है। तो वो चीज भी हम कहाँ रखते हैं? अपने वॉलेट में रखते हैं या अपने पर्स में रखते हैं। तो वहीं पर जहां पर धन का स्थान है, यानी कि आपका वॉलेट, आपका पर्स, क्योंकि वो धन का स्थान है, वहां से जुड़ा आपने एक उपाय करना है जो आपके जीवन में भरपूर मात्रा में धन लेकर आएगा और आप देखेंगे कि आपका पर्स, आपका वॉलेट कभी भी खाली नहीं रहेगा, उसमें बरकत आनी शुरू हो जाएगी, धन जमा होना शुरू हो जाएगा, कार्ड्स कभी खाली नहीं रहेंगे, आपका अकाउंट हमेशा भरा हुआ रहेगा। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं आप, आपको बताते हैं। ये जो उपाय है ये हमने किसी अपने ही क्लाइंट को बताया था और हमने उन्हें वो बहुत, हम कह सकते हैं कि बहुत बुरी स्थिति थी उनकी धन को लेकर, तो उन्होंने ये जो उपाय है ये किया था और मात्र पंद्रह दिनों में उनको बड़ा अच्छा रिजल्ट देखने को मिला। यानी कि तीन या चार दिन से तो उनको असर दिखना, पॉजिटिव असर दिखना शुरू हो गया, लेकिन पंद्रह से बीस दिन के अंदर उनके कारोबार में, उनके बिजनेस में, उनका बिजनेस था जो कि ठप पड़ चुका था, एकदम से वृद्धि होने शुरू हो गई, वृद्धि होने लगी, उनके धन आना शुरू हुआ, धन का मात्र खुल गया जो कि बंद हो चुका था, कर्जा जो उनका चढ़ चुका था जो कि धन की समस्या के कारण, वह भी धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो गया और पूरे इस समय वो बिल्कुल धन से, बिल्कुल कर्जे से बिल्कुल छुटकारा पा चुके हैं और धन भी उनका अपार मात्रा में उनके जीवन में बरस रहा है। तो आपको उपाय बताना चाहते हैं, आप इसे जरूर कीजिएगा, बड़ा अच्छा फल आपको देखने को मिलेगा। ये जो उपाय है ये सोमवार के दिन आपने करना है। सोमवार के दिन चांदी का चकोर टुकड़ा आपने अपने पर्स में रखना है, लेकिन इस तरीके से नहीं रखना, सिंपल नहीं रखना। चांदी का चकोर टुकड़ा, उसके ऊपर मनी अट्रैक्शन एंजल नंबर लिखवाना है। जो सुनियारे की दुकान होगी जहां से आप चांदी का चकोर टुकड़ा लेंगे, खरीदेंगे, छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए चाहे अपने बजट अनुसार, और आप उनको बोल सकते हैं कि इसके ऊपर आप नंबर एट लिख दीजिए। जो नंबर एट होता है वो इन्फिनिटी सैम्बल्स करते हैं, यानी कि इन्फिनिटी का मतलब होता है जिसकी कोई हद नहीं होती, जिसकी कोई सीमा नहीं होती। तो इस हद तक आपके पास धन आएगा कि कभी रुकेगा नहीं, आता ही रहेगा, आता ही रहेगा। तो number eight, money attraction number, number eight चांदी के छोटे से चकोर टुकड़े पर आपने लिखवा लेना है उनसे।
उसके बाद इस चांदी के चकोर टुकड़े को आपने थोड़े से दूध, कच्चे दूध के साथ धोकर या फिर गंगा जल के साथ धोकर आपने अपने वॉलेट और अपने पर्स में रख देना है। अब आपने क्योंकि इसे धन के स्थान पर रखना है, नंबर एट लिखा है, चांदी का चकोर टुकड़ा है, माँ लक्ष्मी का नाम लेकर रखिएगा इसे अपने वॉलेट में। अब क्योंकि धन धन का जो भी स्थान हो, चाहे आपकी तिजोरी हो, चाहे आपका पर्स, चाहे आपकी वॉलेट हो, वह लक्ष्मी का स्थान बन जाता है, वहां पर लक्ष्मी निवास करती है। तो पर्स आपका कटा फटा गंदा नहीं होना चाहिए। पुराने बिल्स है तो हटा दीजिए, अपने पर्स को साफ सुथरा रखिए। अपने पर्स में भी हल्का सा इत्र छिड़का कीजिए कि महकता रहे आपका पर्स, ये भी जरूर कीजिए। तो आप देखेंगे बरकत आनी शुरू होगी आपके पास, आपके कारोबार में, आपके धन में। तो ये जो उपाय है ये सोमवार के दिन सुबह के समय करना है और हल्का सा इत्र भी अपनी पसंद का, जो भी आपकी पसंद का इत्र है, अपने पर्स में छिड़क देना है। आप देखेंगे कि आपके पास धन आना शुरू होगा, पर्स कभी खाली नहीं रहेगा, कार्ड्स हमेशा भरे रहेंगे, अकाउंट हमेशा भरा रहेगा और सक्सेस पाएंगे। बहुत ही प्रभावशाली उपाय है धन की प्राप्ति के लिए और धन से जुड़ी मुसीबतों को दूर करने के लिए, इसे जरूर कीजिएगा। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।